कभी कभी एक विषय की चर्चा करते हुए डरते हैं बड़े बड़े लोग भी डरते हैं, जनसंख्या का चरित्र। डेमोग्राफी बदलती है तो राष्ट्रों के भाग्य बदलते हैं। 21वीं शताब्दी में दुनिया में तीन देश बने हैं नए। लेटेस्ट थ्री न्यू कंट्रीज़ जिसको यूएन के अंदर मान्यता मिली है। तीनों देश दुनिया के अलग अलग महाद्वीपों में है, लेकिन तीनों की कहानी एक ही है। एक इंडोनेशिया से अलग होकर ईस्ट तिमोर बना, एक सर्बिया से अलग होकर कोसोवा बना, और तीसरा सूडान के दो हिस्से होकर एक साउथ सूडान बना। अरेबियन मेजोरिटी का मुस्लिम कंट्री सूडान, उसके दो हिस्से हो गए। क्यों? क्योंकि सदर्न सूडान जो है 60 साल के अंदर कन्वर्जन बढ़ते बढ़ते that become a Christian majority area. Indonesia का एक हिस्सा ईस्ट तिमोर, उसमें 90 परसेंट क्रिश्चियन हो गए, वो ईस्ट तिमोर अलग हो गया। अल्बानियन मूल के लोग कोसोवा के अंदर गए, वो लैंडलॉक एरिया जो वहाँ पर केवल मात्र जो है वो कोयले की खदानों में काम करते के लिए गए थे। 1880 के अंदर उनका ग्रोथ रेट वो सर्बियन मूल के लोग जो थे उनसे तीन गुना ज़्यादा था और 1930 तक आते आते उनका पॉपुलेशन 30 परसेंट हो गया और 1990 तक आते आते वो 75 80 परसेंट क्रॉस कर गया, कोसोवा अलग देश बन गया। ये तीनों देशों की एक ही कहानी है कि उस देश के रहने वाले जो मूल लोग थे वो माइनॉरिटी में चले गए, दूसरे लोग बढ़ गए। हम इस जनसंख्या के चरित्र के बारे में जागरूक है क्या? 1881 में भारत का पहला सेंसस हुआ था, वो अविभाजित भारत भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश सब मिलाकर। भारतीय मूल के मतपंथ जो थे, इंडियन ओरिजिन के जो अपने रिलीजन्स थे, उनके मानने वालों की संख्या 80 परसेंट थी। अगर आज 130 इयर्स के बाद आप 2011 का सेंसस देखेंगे तो इस भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश के एरिया के अंदर भारतीय के मूल के मतपंथ 64 परसेंट हो गया। 16 परसेंट कम नहीं हुए, 20 परसेंट लोगों ने 80 परसेंट को 16 परसेंट कम किया। आप केवल ये नहीं कह सकते कि 80 से 64 पर आए, वो 20 परसेंट ने वो 80 परसेंट को 64 पे लाया। वो उसका इंपॉर्टेंट बात है। देश की आज़ादी के समय 89 परसेंट भारतीय मूल मतपंथ के लोग थे, 11 परसेंट भारतीय मतपंथों के नहीं थे। आज 2011 के सेंसस में 83 परसेंट हो गए। 11 परसेंट लोगों ने 89 परसेंट को 6 परसेंट कम कर दिया विद इन 60 इयर्स।
जनसंख्या का चरित्र बदलता है तो राष्ट्रों के भाग्य बदलते हैं। पिछले सौ साल में दुनिया के जितने देश बने हैं, बिगड़े हैं, उनका केवल एक कारण है, उस देश का जनसंख्या का चरित्र बदल गया। देश की आजादी के बाद एक इंटीग्रेटेड नेशन के रूप में हम खड़े नहीं हो पाए। अंग्रेजों ने इस देश के अंदर बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्शंस खड़े किए थे। आर्य बाहर से आए, आर्य द्रविड़, आदिवासी, मंगोलाइट्स।